हाय एवरीवन, स्वागत है आपका चैनल StudyJet में। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कोर्ट फरीदाबाद के अंदर lift operator, peon, process server, sweeper इनकी वैकेंसीज निकली हैं, तो उन्हीं के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में प्रोवाइड कराने वाला हूं। तो वीडियो कंप्लीट देखना ताकि आपका कोई भी डाउट न बचे। तो देखिएगा, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, आज ही रिलीज़ हुआ है। तो सबसे पहली जो वैकेंसी आती है वो Process Server की वैकेंसी आती है। तो इसके लिए टोटल पंद्रह आपकी वैकेंसीज हैं। कैटेगरी वाइज आप देख सकते हैं, जनरल की आठ, एससी की तीन, बीसीए की दो, बीसीबी की एक और एक्स सर्विसमैन जनरल की एक वैकेंसी है। salary आपको सोलह हज़ार नौ सौ से तिरपन पाँच सौ आपको salary दी जाएगी, प्लस अलाउंसेज जो होते हैं, यानी कि आपको फर्स्ट जो salary होगी वो इक्कीस बाईस हज़ार रुपये आपको दी जाएगी। और, और यहाँ पर बताया गया है कि purely temporary but on regular basis, यानी कि ये जो वैकेंसी है आपकी टेम्परेरी बेसिस पर है, पर जो आपकी salary, जो भी अलाउंसेज होंगे, जो भी वर्क होगा वो रेगुलर का जिस प्रकार से होता है वहीं सब कुछ आपका रहेगा। यानी कि एक बार से आप लग जाएँ, बाद में बहुत ही रेयर चांस है कि आपको हटाया जाएगा, नहीं तो आप लगे रहोगे। फिर आती है पीएन की वैकेंसी, तो इसके लिए टोटल छत्तीस वैकेंसीज़ हैं, तो अच्छी खासी वैकेंसीज़ हैं। जनरल की अठारह वैकेंसीज़ हैं, एससी की छः, बीसीए की तीन और बीसीबी की तीन वैकेंसीज़ और पीडब्ल्यूडी की दो और एक्स सर्विसमैन की भी वैकेंसीज़ हैं, हर कैटेगरीज़ की एक एक वैकेंसीज़ हैं। इसके लिए भी salary आपको सोलह नौ सौ से तिरपन पाँच सौ आपको salary दी जाएगी, यानी कि फर्स्ट आपकी salary वो इक्कीस बाईस हज़ार रुपये आपको रहेगी। ये भी टेम्प्रेरी बेसिस है पर है, लेकिन जो आपका सब कुछ रहेगा, वर्क प्रोफाइल, salary, सब कुछ अलाउंसेज जो रहेंगे वो रेगुलर बेसिस पर आपके रहेंगे। यानी कि एक बार लग जाओ, बाद में एक परसेंट ही चांसेस हैं कि आपको हटाया जाए, तो फॉर्म ज़रूर भर देना। और आगे देखिएगा, sweeper की वैकेंसी है, sweeper की एक वैकेंसी है और इसके लिए भी salary वही रहेगी, सोलह नौ सौ तिरपन पाँच सौ पे स्केल रहेगा। ये भी वही टेम्प्रेरी बेसिस पर है। फिर आती है लिफ्ट, lift operator की वैकेंसी, दो वैकेंसीज हैं जनरल कैटेगरी की। इसके लिए आपको salary आपको दी जाएगी, जो डीसी रेट लेवल वन की जो salary होती है वो सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस रुपये आपको salary दी जाएगी। कौशल रोज़गार निगम के तहत जो salary दी जाती है वही salary आपको दी जाएगी। और ये आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल है, यहाँ पर बता दिया गया है साफ कि आपका जो टाइम पीरियड रहेगा वो एक साल का रहेगा, फॉर the financial दो दो हज़ार तेईस से दो हज़ार चौबीस, यानी कि उनतीस दो दो हज़ार चौबीस तक आपको रखा जाएगा। और आगे अगर कोर्ट आएगा तो आपका जो टाइम पीरियड है वो बढ़ा देगा। तो lift operator की वैकेंसी में यहाँ पर कंडीशन दी गई है। और generator operator की वैकेंसी है, एक वैकेंसी है, तो सेम आपकी वही डीसी रेट के बेसिस पर आपकी सत्रह हज़ार पाँच सौ बीस आपकी salary रहेगी और इसमें भी एक साल के लिए आपको रखा जाएगा, बाद में आपका टाइम पीरियड एक्सटेंड कर दिया जाएगा। अगर जरूरत रहेगी तो आपका टाइम पीरियड एक्सटेंड कर दिया जाएगा। तो ये है vacancies, process server, peon, sweeper, lift operator और जनरेटर ऑपरेटर, पांच प्रकार की वैकेंसीज है। टोटल ये पचपन प्लस आपकी ये वैकेंसीज है, तो ज़रूर अप्लाई करें। इसके लिए आपको ऑफलाइन फॉर्म भरना है, तो ऑफलाइन फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है इसकी सारी डिटेल आपको वीडियो में बताने वाला हूँ। और फॉर्म आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं, डाउनलोड करके आप ज़रूर भरें और लिंक डिस्क्रिप्शन में यहाँ पर दिया गया है।
और अब बात कर लेते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की, तो किस प्रकार से एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है तो देखिएगा। सबसे पहले Process Server की वैकेंसी आती है। Process Server के आप मैट्रिकुलेट टेंथ पास हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिर पीएन की वैकेंसी है, तो पीएन की वैकेंसी के लिए आप मिडिल स्टैंडर्ड एट्थ पास हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। sweeper की वैकेंसी है तो यहाँ पर कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, बस आपको लोकल लैंग्वेज में साइन पढ़ना लिखना आना चाहिए, तो यहाँ पर ये बताया गया है। फिर लिफ्ट lift operator की वैकेंसी है, मैट्रिक आप टेंथ पास होने चाहिए और पाँच साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए लिफ्ट ऑपरेटर ऑपरेटर का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। फिर generator operator की, तो इस generator operator के लिए आठ साल का एक्सपीरियंस मांगा गया है यहाँ पर, और टेंथ पास आप इसके लिए हैं तो आप अप्लाई कर पाएंगे। एज लिमिट की बात करें तो अठारह से बयालीस साल के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। एक एक दो हज़ार तेईस को देखिएगा, एक एक दो हज़ार तेईस को आप अठारह से ते साल से कम और बयालीस साल से आप ज़्यादा के नहीं होने चाहिए, तो ही आप इसके लिए अप्लाई कर पाएंगे। लास्ट डेट की बात करें तो जो आपका फॉर्म है, ऑफलाइन फॉर्म आपको भरना है, तो आज से इसके फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि आज तारीख है छः अक्टूबर, तो आज से लेके तेईस अक्टूबर तक आपको शाम पाँच बजे तक जो फॉर्म है आपका वो district and session जज कोर्ट फरीदाबाद के अंदर आपका फॉर्म पहुंच जाना चाहिए। तो तेईस अक्टूबर इसकी लास्ट डेट रहेगी। और देखिएगा selection process आपका किस प्रकार रहेगा, तो selection process आपका इंटरव्यू बेस रहेगा। इंटरव्यू शेड्यूल अभी साइट पर नहीं आया है, तो जल्द ही अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में जो इंटरव्यू होता है वो होता है यहाँ पर कि ए से सी तक जो ए बी सी अल्फ़ाबेट के जो कैंडिडेट हैं वो इस तारीख को आना है, तो वो सारी डिटेल का नोटिस अभी साइट पर नहीं आया है, मैं देख चुका हूँ। तो जब भी आएगा मैं टेलीग्राम ग्रुप पर मैं डाल दूंगा कि किस प्रकार से इंटरव्यू शेड्यूल है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वो ज़रूर ज्वाइन कर लें टेलीग्राम चैनल। और देखिएगा और क्या कुछ इसमें बताया गया है। और जो आप लिफाफा तैयार करें तो उसके अंदर आपको सारी सेल्फ अटेस्टेड जो फोटोकॉपीज़ हैं, आपकी डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ यानी कि टेंथ या एट्थ की जो मार्कशीट है वो हो जाएगी आपकी, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की फ़ोटोकॉपी, और उन पर फ़ोटो पेस्ट ज़रूर कर देना, यानी कि जो फॉर्म भरे उस पर फ़ोटो पेस्ट ज़रूर करना है और सभी को अटैच करना है। सब जो भी सर्टिफिकेट की फ़ोटोकॉपी जो आप लगा रहे हैं साथ में ज़रूर अटैच करना है, और जो टाइम है उससे पहले आपको पहुंच जाना चाहिए जो फॉर्म है, यानी कि तेईस अक्टूबर से पहले पहले शाम पाँच बजे तक आपका फॉर्म वहाँ पर पहुंच जाना चाहिए। और आगे बस यही डिटेल्स यहाँ पर दी गई हैं। और अब बात करते हैं फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है। तो देखिएगा ये फॉर्म रहेगा आपका ऑफलाइन फॉर्म जो आपको भरना है, तो ये मेरे टेलीग्राम ग्रुप पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से ज़रूर ज्वाइन करें। और तो देखिएगा क्या कुछ प्रकार आपको ये भरना है। तो सबसे पहले आ जाएगा application for the post of, किस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं, पीएन की, process server, sweeper, lift lift operator, generator operator, जो भी आप पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं वो पोस्ट यहाँ पर लिख देनी है। और एक पोस्ट के लिए एक फॉर्म भरना है, यानी कि अगर आप sweeper, lift operator पीएन इनके लिए फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो सभी के लिए अलग अलग फॉर्म आपको फिलअप करना है। यहाँ पर अगर इस प्रकार मत लिख देना कि यहाँ पर पीएन लिख दिया फिर जनरेटर ऑपरेटर लिख दिया, तो इस प्रकार नहीं लिखना है। सभी के लिए अलग अलग एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिलअप करना है, अलग अलग भेजना है। फिर आता है name of the post applied for, तो यहाँ पर अपनी पोस्ट आ जाएगी, जो ये पोस्ट यहाँ पर दोनों सेम हो जाएंगी। फिर अपना नाम आ जाए, आपका नाम आ जाएगा, फिर डेट ऑफ बर्थ आपकी, फिर जेंडर मेल फीमेल जो भी हैं, और यहाँ पर आपकी पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो पेस्ट कर देनी है। फिर आते हैं मार्शल स्टेटस, आप मैरिड हैं या अनमैरिड हैं, शादी हुई है या नहीं हुई है, तो वो बता देना है यस नो में, यानी कि अनमैरिड मैरिड जो भी है। फिर फादर या हस्बैंड नेम जो भी आपका वो यहाँ पर बता देना है। मेलिंग एड्रेस जो भी आपका एड्रेस है तो वो एड्रेस डिटेल्स आपको यहाँ पर दे देनी है। फिर पिन कोड बता देना है, मोबाइल नंबर आ जाएंगे। फिर अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो वो ईमेल आईडी भी बता देनी है आपको, यहाँ पर इंडियन आ जाएगा। फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड हैं तो यस नो में यहाँ पर बता देना आपको। कम्युनिटी कौन सी है आपकी, एस सी एस टी कौन सी कैटेगरी है आपकी, तो वो यहाँ पर डिटेल्स आ जाएंगी। फिर यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन, फिर यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन में देखिएगा लेवल, अगर कौन सी मैट्रिक मिडल जो भी है आपकी यहाँ पर आ जाएगा कि। फिर एग्ज़ाम पास या डिग्री, तो यहाँ पर एट्थ क्लास या टेंथ क्लास जो भी है आपकी। फिर डिवीज़न कितने परसेंटेज मार्क्स आपने लिए हैं उसमें, फिर कौन सी साल आपने की थी वो बता देना है। कितनी साल का ड्यूरेशन, तो एक एक साल का हो जाएगा। आईटीआई और लिफ्ट ऑपरेटर या जनरेटर ऑपरेटर वाला है तो यहाँ पर जो ड्यूरेशन था या शायद दो साल का जो भी है तो वो यहाँ आ जाएगा। फिर बोर्ड यूनिवर्सिटी जो भी थी आपकी वो बता देना है यहाँ पर, जो कौन कौन से सब्जेक्ट थे वो बता देना, सब्जेक्ट स्पेशलाइजेशन अगर आपका कोई इंटरेस्ट जिस सब्जेक्ट में है वो यहाँ पर बता देना। फिर कोई अदर इन्फॉर्मेशन आप देना चाहें यानी कि एक्सपीरियंस की डिटेल्स हो जाएंगी तो वो बता देना आपको। डिटेल्स ऑफ इनक्लोजर जो भी आप इसमें लिफाफे के अंदर जो भी डॉक्यूमेंट्स अटैच करने जो जो फोटोकॉपी आप लगाएं तो वो डिटेल्स आपको यहाँ पर बता देनी है। फिर अपने सिग्नेचर यहाँ पर और डेट प्लेस डाल के एड्रेस देखिएगा किस एड्रेस पर आपको भेजना है वो बता देता हूँ आपको। तो एड्रेस जो है आपका रहेगा, आप यहाँ पर देखिएगा, the district and session जज, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कॉम्प्लेक्स, सेक्टर बारह, फरीदाबाद, पिन कोड रहेंगे बारह दस जीरो जीरो सात, हरियाणा। इस एड्रेस पर आपको जो फॉर्म है वो भेज देना है। तो ये थी कंप्लीट जानकारी। उम्मीद करता हूँ आपका कोई भी डाउट नहीं बचा होगा। अभी भी कोई डाउट बचा हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। selection process आपका इंटरव्यू बेस्ड रहता है, इसमें स्किल टेस्ट जो भी लिफ्ट ऑपरेटर या जनरेटर ऑपरेटर का रहेगा तो उनका अलग से रहेगा। और बाकी जो पीएन की हो गई Process Server, इनके लिए आपका इंटरव्यू रहेगा, अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर में पूरी लिस्ट आएगी और कोई भी कॉल मैसेज नहीं आता है। ऑफिशियल वेबसाइट पर चेक करते रहना या फिर मेरे पास डिटेल आएंगे तो मैं टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दूंगा। तो ये थी अपडेट। उम्मीद करता हूँ कोई डाउट नहीं बचा होगा। अभी भी डाउट बचा हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। तो मिलते हैं नेक्स्ट इसी प्रकार के अपडेट में। धन्यवाद।